लो दोस्तों आज के सोड़े में हम भुल भुले अत्री का रिव्यू देखने आले इसकी स्टोरी के बारे में इसके एक्टिंग के बारे में किसने कैसा काम किया है कैसा डारेक्शन है सभी कुछ हम जानेंगे मुवी देखनी चाहिए नहीं देखनी चाहिए देखनी चाहिए नहीं देखनी चाहिए तो क्यों नहीं देखनी चाहिए इन सभी पॉइंट्स के बारे में आज हम बात करने आले थोड़ा लेट ज़रूर हुआ है रिव्यू लेकिन मैं आपको ओनेस्ट रिव्यू देना चाहा रहा था इसलिए क्योंकि मैंने अभी तक मुवी देखी नहीं और अब मैंने मुवी देख लिए और इसलिए मैं आपके लिए ये रिव्यू लेकर आया हूँ जी हा दोस्तों मुवी की शुरुआत होते हैं कार्तिक आर्यान जो रूभाबा के नाम से फेमस हो चुके हैं और काफी लोगों को ठग रहे हैं रूभाबा बनकर तभी उनको ह एक दूसरे गाव में जाने के लिए कन्वेंस करते हैं एक करोड रुपे देने के बतले पर कार्तिक आर्यान इसके लिए तयार नहीं होते तो वो उनको ब्लैक मिल करते हैं उनका एक ठगी का वीडियो दिखाते हुए और फिर वो कार्तिक आर्यान तीनो जाते हैं उस गाव में जहाँ पर मंजुलिका है जिया दोस्तों जिया एक है या दो है या फिर इससे ज़ादा भूत है ये मैं आपको नहीं बताऊंगा ये सब आपको जारने के लिए मूवी देखनी होगी क्योंकि मैं आपका ज़ादा सस्पेंस फो नहीं यहाँ पर ब्रेक करना चाहता और किहानी काफी बडिया अरचि गहीं है सिर्फ यह पर जो जो कॉमेडी ली गई है दोस्तों वह थोड़ी घडिया कॉमेडी लगी है मैं घडिया बोलूँगा क्योंकि मुझे तो वह वो कॉमेडी बिल्कुल भी पसंद आइ prioritize दो तो को कॉमेड़ी मुझे दो nutर है लेकिन सीरियस जो मूवी है पूरी बहुती बढ़िया है काफी बड़े बड़े सस्पेंस है इसमें और काफी बढ़िया भी बनी है एक फ्लो में मूवी बनी है अब बात करते एक्टिंग की तो कार्तिक आर्यन ने भी बहुती बढ़िया एक्टिंग की है और यहाँ पर माध विद्याबालन माधूरी दिक्षित पर हावी होती नजर आई है उनकी एक्टिंग माधूरी से थोड़ी जादा बेतर लगी है मुझे कई शॉट ऐसे है दोस्तो जो आपको भूल भूलया पार्ट वन की याद दिलाएंगे विद्याबालन के कई शॉट है जो हमें कॉमन लग है आप अपनी कुर्ची से हट नहीं पाएंगे इसकी ग्यारेंटी मैं लेता हूं दोस्तो लेकिन जैसे कि मैंने बता कॉमेडी काफी घटिया है कॉमेडी में मुझे कोई भी यहां पर तत्य नजर नहीं आया तो कॉमेडी पर आपको इग्नोर करना पड़ेगा अगर बात क सब कुछ बहुती बढ़िया है यहां पर आप जरूर इस मुवी को तेटर में जाके देखने लायक यह मुवी जरूर बनी है मुझे जो पार्ट पसंद आया दोस्तों मुवी का एंड जिया दोस्तों मुवी का एंड बहुती बढ़िया हुआ बहुती बढ़िया सस्पेंस रखा गया था और जो की आखिर में जाके खुलता है फिर से बता दू दोस्तों मुवी जो भूल बलया पार्ट वन थी उसी की तरह है और सभी उन्होंने जो सस्पेंस से पूरे अच्छे से खोले है और काफी अच्छे से समझाए है यहाँ पर कोई भी कन्फूजन नहीं रहत लगते हैं एक बार ठेटर में जाके आप इसे देख सकते आपके पैसे वसल हो जाएंगे इस मूव की स्टोरी भी काफी अच्छी है दोस्तों और मुझे जरूर लगता है कि यह सिंगम अगें को टकर देने वाली मूवी साबित होने वाली है तो आई होप दोस्तों आप सब आपको मेरे ये वीडियो और मेरा ये रिव्यू जरूर पसंद आया होगा अगर सच में पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेर कमेंट जरूर कर दिजे और चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भुले और हाँ दो दोस्तों मिलते हैं अगले उडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई